हेलो फ्रेंड्स मैं हुरुपाली एंड वेलकम टू माई चैनल आर क्राउन इस रक्षा बंदन हम बनाएंगे नारियल के लड़ू एक इजी इंडियन स्वीट टीश है तो इसको बनाने के लिए हम पहले शुगर का सिरप बना लेंगे याने की चाशनी बनाएंगे उसके लिए दो कप शक्र और एक कप पानी मेंने लिया है और इसको गैस पे हाई फ्लेम पे हम अच्छे से उबाल लेंगे और इसे अच्छे से पकाना है इसका कलर ट्रांसपर होने तब और हमें लड़ू बनाने के लिए गाड़ी चाशनी चाहिए इसलिए हम इसे एक 10 मिनट तक गैस पे पकने देंगे अच्छे से और बीच-बीच में चेक करेंगे कि ये हुई है या नहीं ऐसे स्पून उपर करके देखने से उसका गाड़ापन हमें पता चलता है और उसके बाद हम इसे लास्ट में लगता है ये हो गई तो चलो चेक करते हैं हुई आया नहीं इसके लिए हम लेंगे एक प्लेट में ठंडा पानी और उसमें थोड़ इसी चाहसनी डालके चेक करत इसको पानी में डालने के बाद ये अगर पानी में नहीं मिक्स हो रहे इसका मतलब ये हो गई है फिर भी इसका गाड़ा पंचे करने के लिए हातों से टच करके देखेंगे कि ये हातों में चिपक रही है या नहीं तो ये हातों में नहीं चिपक रहे हो रहे से उठाने से वो और इसको थोड़ा सा उबलने देते हैं ताकि ये लेमन का जूस उसमें अच्छे से मिक्स हो जाए अब हम लेंगे एक स्पून घी और इसमें अब हम एड़ करेंगे नारियल का बुरादा ये नारियल का बुरादा मैंने मार्केट से लाया है ये मैंने नापकी लिया है दो ताकि मैंने इसमें डाला है दो टेबर स्पून घी और इसको अच्छे से मिक्स करके थोड़ा सा लोफ लेम पे इसको हम गर्म कर लेंगे ताकि इसमें अच्छा सा स्मेल आ जाएगा और अच्छा टेस्ट भी आता है फिर हम इसमें अड़ करेंगे आधा कप मिल्क ये मैंने बचाया हुआ जो मिल्क था वो फूर आड़ कर दिया है याने कि मैंने इसमें डाला है आधा कप मिल्क और इसे अच्छे से मिल्क मिक्स करके इसको थोड़ी देर तक हमें इसे ही छोड़ देंगे पकने देंगे इसको मिल्क में ये देखो अब ये अच्छे से पक गया है फिर इसमें हम एड़ करेंगे शुगर सिरप जो हमने बना के रखा है साइड में और ये मैंने डेड़ कप शुगर सिरप इसमें एड़ किया है और इसे अच्छे से मिक्स करके लो फ्लेम पे इसको भी हम पकने देंगे ताकि ये जो नारियल का बुरादा है और अच्छी तरह से मी कि इलाईची का पाउडर और इसको अच्छे से मिक्स कर लूगी अगर आपको कोई दूसरे डाइफोर्स पसंद है तो आप उसे भी इसमें मिक्स कर लेंगे और कर ले सकते हैं और इसक cricket कर देंगे ठंदा होने के छोड़ देंगे अफटर पाँच मिनट में थोड़ा सा थबर हो जाएगा ताकि हम इसे हाथों में पकड़ सके और इसके लड्डू बना सके तो यह देखो आब के लड़ू बन रहे हैं और हातों में भी इसको मतलब उतना हातों को भी तकलिफ नहीं हो रहे हैं तो हम अभी लड़ू बना लेते हैं पूरे और इसको मैं कोट कर रहे हूं नारियल के बुरादे से ही लेकिन मैंने इसको थोड़ा सा मिक्सी में पिसके थोड़ा सा छोटा-छ इस तरह से आज के हमारी रेसिपी नारियल की लड़ू की रेसिपी तायार है अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक, शेर और कमेंट्स और बिल आइकोन प्रेस करना मत भूलेगा थैंक्यू फॉर वाचिंग मैं फ्रेंड्स